दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं उर्मिलेश। इस देश में संसद है, संविधान है, कार्यपालिका है, न्यायालय है और मीडिया है, पर लोगों के, आम लोगों के, निर्दोष किस्म के लोगों के भी जो घर हैं, एक कमरे का भी घर, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सरकारी जमीन पर बनाया गया घर भी सत्ता के बुलडोजरों से डिमोलिश किया जा रहा है, नेस्तनाबूद किया जा रहा है, सिर्फ इसलिए कि वो विधवा अल्पसंख्यक समुदाय की है। ये मेरा सवाल है। इंडियन एक्सप्रेस की खबर के मुताबिक मध्य प्रदेश के खरगोन में हाल में जो बहुत सारे लोगों के घर तोड़े गए, उसमें एक ऐसी महिला का भी घर है जो प्रधानमंत्री आवासीय योजना वाले एक कमरे के एक कमरे के सरकारी आवास में रहती है और वो, उनका नाम है, मैं इंडियन एक्सप्रेस की खबर को कोट कर रहा हूं, हसीना फारूक। इनके पति का पिछले दिनों निधन हो चुका है और सरकारी बुलजो-, बुल-, बुलडोजर ने इनका घर भी उजाड़ दिया। तो दोस्तों, ये अगर जनतंत्र पर बुलडोजर नहीं चल रहा है तो और क्या कहेंगे। थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि जो लोग पथराव जिन्होंने किया, जिन लोगों ने खुराफात करी, उन लोगों को दंडित किया भी जाना है, तो क्या आप घर गिरा देंगे किसी का, किसी के सर को उड़ा देंगे? उसके लिए क्या न्यायालय नहीं है? क्या उसके लिए इन्वेस्टिगेशन नहीं है? ये कौन सा जनतंत्र है, कौन सा राजपाट है जिसमें किसी भी तरह का फैसला सिर्फ और सिर्फ कुछ लोग कर रहे हैं जो अपने को न्याय से ऊपर मानते हैं, जो अपने को संविधान से ऊपर मानते हैं। आम लोगों के खिलाफ अगर दंगाइयों के गिरोह आज दहाड़ते नजर आ रहे हैं तो खास लोगों के लिए शासन की जो एजेंसियां हैं वो क्या कर रही हैं? आकार पटेल का मामला देखिए, उनके जैसे मुखर और प्रखर पत्रकार का वक्त इन दिनों पढ़ने लिखने की बजाय अपनी जमानत की कोशिश और अदालत के चक्कर में लगाना पड़ रहा है। क्या आपसे कुछ ही साल पहले किसी ने सोचा था कि देश के सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में मांसाहारी भोजन बनाम कीर्तन भजन की मुठभेड़ होगी?
और युवाओं को देखते देखते लहूलुहान कर दिया जाएगा। इससे पहले सन 2020 में भी जेएनयू के छात्रों पर हिंसक हमला हुआ, पर हमलावर एबीवीपी के जो लोग थे उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। दो साल बाद उन्होंने फिर उसी तरह का हमला किया और कराया। अब तक रामनवमी के दिन सिर्फ झारखंड, गुजरात या मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में कुछ हिंसक झड़पें या दंगे दर्ज होते थे। इस बार रामनवमी के दिन लगा भारत के बड़े हिस्से में उपद्रव का नंगा नाच हो रहा है। आखिर राम का नाम भी हिंसा और झड़प के हवाले क्यों कर दिया गया? यह हिंदुत्व की राजनीति और राजनीति के हिंदू हिंदुत्वीकरण का खौफनाक चेहरा है दोस्तों, जो कर्नाटक से कश्मीर, राजस्थान से गुजरात और यूपी से Mp तक दिखाई दे रहा है। दोस्तों, हिंदुत्व की ये राजनीति और राजनीति का हिंदुत्वीकरण अचानक नहीं उभरा है। आजादी की लड़ाई के दौरान और देश के आजाद होने के बाद इसका वजूद किसी न किसी रूप में हमेशा मौजूद रहा है। कभी वो आरएसएस हिंदू महासभा के रूप में, तो कभी जनसंघ के रूप में और कभी congress के अंदर से भी वो झलकता रहा है। भारत के रूप में एक आधुनिक राष्ट्र निर्माण के महान लक्ष्य की बुनियाद में ही ऐसा लगता है कि कुछ समस्याएं रह गईं, जिनका फायदा उठाकर भारतीय समाज की संकीर्ण सामंती शक्तियों ने हिंदुत्ववादी राष्ट्र का अपना खतरनाक प्रोजेक्ट जारी रखा और आज वो प्रोजेक्ट मंजिले मकसूद की तरफ ले जाया जा रहा है। इसे सिर्फ और सिर्फ जनपक्षधर नीतियों, मजबूत जन आंदोलनों, संगठनों और समर्थ समझदार नेताओं के जरिए ही रोका जा सकता है। दोस्तों, आज 13 अप्रैल है। कल 14 अप्रैल को बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जयंती है। इसलिए आइए देखें आज इस मौके पर कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने अपने जीवन काल में हिंदुत्व, भारत पर मंडराते उसके खतरे और भारतीय राष्ट्र की चुनौतियों पर क्या कुछ कहा था। उन्हीं के शब्दों में मैं कोट करता हूं अंबेडकर साहब को। अगर वास्तव में हिंदू राज बन जाता है तो निस्संदेह वह इस देश के लिए एक भारी खतरा होगा। हिंदू कुछ भी कहें, हिंदुत्व स्वतंत्रता, समता और भाईचारे के लिए एक खतरा है। इस आधार पर यह प्रजातंत्र के लिए सर्वथा अनुपयुक्त है।
हिंदू राज को हर कीमत पर रोका जाना चाहिए। ये डॉक्टर बी आर अम्बेडकर की टिप्पणी है जो उनके संपूर्ण वांग्मय कलेक्टेड वर्क्स हिंदी में खंड पंद्रह पृष्ठ तीन सौ पैंसठ से मैं कोट कर रहा हूँ। राष्ट्र निर्माण की बुनियाद में ही दोस्तों गड़बड़ियाँ हुई, उनकी तरफ़ बाबा साहब ने भी इशारा किया और गांधी नेहरू से अपनी असहमति उसी समय जताई थी। उन्होंने कहा कि भारत को एक महान राष्ट्र के रूप में डेवलप करना इतना आसान नहीं है, इसकी बहुत सारी जटिलताएँ हैं। इस मामले में उनके विचार भगत सिंह के विचारों के काफी कुछ करीब थे। वो कहते हैं, फिर मैं फिर कोट कर रहा हूँ, सामाजिक एकता के बिना राजनीतिक एकता हासिल करना कठिन है। यदि हासिल कर भी ली गई तो वो गर्मी में बोए गए पौधों की तरह कमजोर होगी जो तेज आंधी से उखड़ सकते हैं। ये उसी वांग्मय के उसी खंड से मैं कोट कर रहा हूँ दोस्तों, और पेज नंबर एक सौ पचासी। दोस्तों सचमुच वो पौधा, वो भारतीय राष्ट्र का पौधा, राजनीतिक जो एकता जो जनता समाज की थी, वो आज उखड़ रहा है। वो पौधा उखड़ता नजर आ रहा है, पूरी तरह भले न उखड़ा हो। संविधान के रहते हुए संवैधानिक मूल्यों को तहस नहस किया जा रहा है। भारत की सामाजिक एकता अब तक बहुत मजबूत नहीं रही है, पर सन 2014 के बाद के जो हालात हैं और आज अगर आप देखिए 2022 में, तो दोस्तों पहले से वो ज्यादा कमजोर हुई है। भारतीय जनता पार्टी जिस हिंदू राष्ट्र को हासिल करने की तरफ बढ़ रही है, वो भारत की सामाजिक एकता को क्षत विक्षत कर देगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। दोस्तों भारतीय राष्ट्र के निर्माण की बुनियाद में ही अगर गड़बड़ियाँ रह गईं, जिसका नतीजा आज सामने है। पंडित जवाहरलाल नेहरू और उनकी टीम ने समझा कि आर्थिक विकास और राष्ट्र की राजनीतिक एकजुटता के बाद भारत एक सेकुलर डेमोक्रेटिक कंट्री के रूप में हमेशा बरकरार रहेगा और मजबूत होता जाएगा। शायद उन्हें कतई एहसास उस समय नहीं रहा होगा कि उनके जाने के साठ साल बाद इस मुल्क के सबसे प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय जेएनयू में भी मांसाहार शाकाहार पर बावेला मचेगा, जो उन्हीं के नाम पर विश्वविद्यालय बना। दंगा फसाद होगा, प्रशासन दंगाइयों का साथ देगा, पब्लिक सेक्टर की यूनिट्स इस देश में निजी घरानों को सौंपे जाएँगी, निजी घराने खामोश होंगे। इस देश का जो पूंजीपति वर्ग है, जिससे उम्मीद की जाती है कि वो प्रगतिशीलता का साथ देगा, राष्ट्रवाद का साथ देगा, डेवलपमेंट का साथ देगा, तरक्की का साथ देगा, वो अंध राष्ट्रवाद के साथ खड़ा है, वो विनाश के साथ खड़ा है, वो विध्वंस के साथ खड़ा है, वो लूट में, केवल लूट में अपनी बड़ी हिस्सेदारी चाहता है।
दोस्तों, आजादी की लड़ाई के दौर में अंबेडकर राष्ट्र निर्माण की इस बुनियादी गड़बड़ी को महसूस करने वाले सबसे प्रमुख चिंतक थे। उन्होंने आर्थिक के साथ सामाजिक धार्मिक सुधार पर जोर दिया, पर congress पार्टी का जो टॉप नेतृत्व था, टॉप जो लीडरशिप थी, इसके लिए शायद वो तैयार नहीं थी। इसीलिए वो congress के आंदोलन में शामिल नहीं हुए अंबेडकर और अपने ढंग से रा, राष्ट्र निर्माण की कोशिश वो करते रहे। उन्होंने सन 1936 में अपनी विख्यात किताब जाति का विनाश में, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट में बड़े मार्के की बात कही। मैं कोट कर रहा हूं फिर उनकी किताब से। चूंकि यूरोप के समाज में संपत्ति ही शक्ति के स्रोत के रूप में प्रमुख है, तो भारत में भी, भारत पर भी यही लागू होगा, ऐसा समझना गलत है। यह नियम यूरोप में भी अतीत में लागू नहीं होता था। धर्म, सामाजिक स्थिति और संपत्ति, ये तीनों शक्ति या सत्ता का स्रोत होते हैं, जो दूसरे की स्वतंत्रता को नियंत्रित करने में किसी व्यक्ति को सक्षम बनाते हैं। इतिहास के किसी चरण में इन तीनों में कोई एक भी प्रमुख हो सकता है, तो कोई किसी अन्य चरण में दूसरा हो सकता है। यदि स्वतंत्रता ही आदर्श है, यदि स्वतंत्रता का अर्थ यह है कि एक आदमी का दूसरे आदमी पर नियंत्रण खत्म हो जाए, तो स्पष्टता इस पर जोर नहीं दिया जा सकता कि आर्थिक आधार या सुधार ही पर सिर्फ जोर दिया जाना चाहिए। किसी दोस्तों, किसी उनका कहना है कि किसी खास समय में या किसी खास समाज में शक्ति का स्रोत जब सामाजिक और धार्मिक दोनों हैं, तब सामाजिक और धार्मिक सुधार दोनों को ही सुधार के आवश्यक स्वरूप के रूप में स्वीकार करना होगा। डॉक्टर अंबेडकर ने अपनी किताब जाति का विनाश के पृष्ठ संख्या चौवन पचपन, जो फॉरवर्ड प्रेस दिल्ली से छपी है, दोस्तों मैं उससे ये बात कोट कर रहा हूं। आखिर में दोस्तों, आज के जो हालात हैं, उस हालात पर स्वयं आप सोचिए कि जिस तरह से जनतंत्र पर बुल्डोजर तंत्र हावी है कई प्रदेशों में, आखिर हमारा न्यायतंत्र कर क्या रहा है उस पर? उसके पास संविधान की ताकत है, लेकिन संविधान के रहते हुए भी न तो न्यायालय की तरफ से कोई हस्तक्षेप हो रहा है, न संसद की तरफ से कोई मार्गदर्शन हो रहा है, और कार्यपालिका मौन, बिल्कुल मौन धारण किए हुए है।
तो ये जो पहलू है, मैं समझता हूँ कि कहीं न कहीं वो हमारे राष्ट्र निर्माण की एक बड़ी समस्या है। कहीं ना कहीं वो इनहेरेंट है, कहीं ना कहीं वो निहित है। हमने लंबे समय तक उनको इग्नोर किया और नजरअंदाज करने की वजह से सियासत के आज का जो स्वरूप उभरा है सियासत का, उसे हमने समझा नहीं। आज भारत इस बड़ी चुनौती का सामना कर रहा है। मैं समझता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ सेकुलर डेमोक्रेटिक जो फोर्सेज हैं उनकी व्यापक एकता और समर्थ नेतृत्व से ही इसे समाधान इसका किया जा सकता है, इससे लड़ा जा सकता है और अपने देश, अपने जनतंत्र और अपने संविधान को बचाया जा सकता है। आज बस इतना ही। बाबा साहब bhim rao ambedkar की जयंती पर के मौके पर मैं उन्हें सलाम और श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।